दोस्तो दुनिया में तरह तरह के जानवर रहते हैं इन में से कुछ जानवर खुंखार होते हैं तो कुछ बहुत ही सांत होते हैं कोई मांस खाकर अपना पेट बरता है तो कोई धांस भूस खाता है कुछ जानवर ताकत वर होते हैं तो कुछ कमजोर भी होते हैं कुछ जनवर ऐसे भी होते हैं जो खतरनाक तो नहीं होते हैं लेकिन मंदर से बहुत ही सक्तिसाली होते हैं दोस्तो आज हम इस वीडियो में उन जनवर को बारे में जानेंगे जो खतरनाक तो नहीं होते हैं लेकिन उनका सरीर पहाड की तरह मजबूत होता है ये जनवर सोभाव से सांथ होते हैं लेकिन इन में ताकत बाकी जनवर से कहीं ज्यादा होती है अगर इने परिशान ना किया जाए तो ये किसी को नुकसान नहीं पहुचाते हैं इनके सरीर में इतनी ताकत होती है कि ये वो एक जटके में इस एकड़ो किलो का वजन उठा सकते हैं तो दोस्तो चलिए आज हम कुछ ऐसे ही जनवरों को बारे में जानते हैं जो सोभाव से तब बियत सांथ होते लेकिन ताकत के मामले में खुंकार जानवर भी इनका मुकाबला नहीं कर सकते दोस्तो ये जानवर सांथ जानवरों में से एक माना जाता है जब तक इस जानवर को छेड़ा न जाये तब तक ये कुछ नहीं करता है लेकिन अगर ये गुसे में आ जाए तो अपने आगे किसी को टिकने नहीं देता है दोस्तो एक दरियाई घोडे का वजन करीब 4000 किलोग्राम तक होता है दोस्तो शरीर की विशेस बनावर्ट की वज़ा से दरियाई घोडे के लिए जलिये जीवन बहुती अनुकूल होता है इनके नाग कान आग शरीर के सबसे उपरी हिस्से में होते हैं इसलिए ये पानी में आदा डूब कर भी देख सुन सकते हैं दरियाई घोडे अपने दीन का अधिकान समय पानी में ही बिताते हैं इससे उनको अपने सरी को ठंडा रखने और धूब से बजने में मदद मिलती है दोस्तो ये जानवर देखने में बले ही प्यारे लगते हों लेकिन ये बहुत ही खतरनाक होते हैं ये अपने इलाके में आने वाले किसी भी जीव पर हमला कर देते हैं इनके दात बड़े ही खतरनाक होते हैं और लगतार बढ़ते रहते हैं इनके दो सबसे नुकीले दात की लंबाई 50 सेंटिमीटर तक हो सकती है दोस्तो गेंडे शरीर से बड़ा जानवर होता है ये सबसे भारी और तागतवर जानवरों में से एक होता है इनका आवसत वजन 2000 से 3000 किलोग्राम तक होता है कुछ गेंडे 3500 किलोग्राम के वजन के भी होते हैं ये इतने बलसाली होते हैं कि अगर इनको गुसा आजाए तो ये बड़े बड़े जानवरों को भी धूल चटा सकते हैं दोस्तो गेंडे का कवादार सरीर के कारण लगबग कोई भी सिकारी जनवर इनका सिकार करने से सोचता है भारत के अलावे SCI गेंडे वर्मा नेपाल पाकिस्तान और चीन के कुछ हिस्सों में पाया जाते हैं दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि प्रित्वी पर मोजुद सभी जनवरों में से सिर्फ गेंडा ये कैसा मातर जीवे जो आग से नहीं डरता है बलती इसे सामने जाता है दोस्तो हाती बहुती बड़ा जानवर होता है इसके सामने सेर बाग भी एक बार आने से घबराते हैं ये धरती के सबसे भारी बरकम वाला जीव माना जाता है अगर कोई भी जीव इसके पैर के निचे आजए तो उसका जिंदर औरना मुस्किल होता है हाती बारत में तो पाई ही जाते हैं विस्वक के दूसरे देशों में भी इनकी संख्या देखी जा सकती है हाथियों में अफ्रीकी हाथियों को सबसे ज़्यादा ताकत वर माना जाता है इनका वजन करीब 6000 किलो तक भी हो सकता है और ये अपनी सून से 300 गिलोग्राम तक वजन उठा सकते हैं ऐसे में आप इनकी ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तो वरतमान समय में हाथियों की दो ही पर जाती है बचिये दुनिया में प्राप्त हुए वीविन जिवास्मों से पता चलता है कि आज से 500 करोड शाल पहले हाथियों के करीब 170 पर जाती है पाई जाती थी यह जिवास मस्टुलिया और आकार्टिका को छोड़ कर सभी महादीपों पर पाए गए हैं दोस्तो बेल्जियम ब्लू बूल दुनिया के सबसे ताकतवर जानवरों में से एक है यह सांड सेरी अबा की तरह खतरनाक तो नहीं लेकिन मजबूत कट कार्टिके होते हैं इनका वजन करीब 1200 किलो ग्राम यानी 12 टन का होता है और यह 900 किलो का वजन भी आसानी से उठा सकते हैं तो आप इसी बात से अंदाजा लागा सकते हैं कि यह जानवर कितने ताकतवर होते हैं तो दोस्तो आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो अभी वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही जानौर से जुड़ी वीडियो देखना चाहते हैं हमारे जानल को सब्सक्राइब करके साइट में घंटी कॉल कर दें ताकि हमारी वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले मिलते हैं किसी ऐसे ही अगले वीडियो के साथ